हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम विज्ञान के 40 महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न को देखेंगे। इसमें हम भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए हैं। ये सभी प्रश्न आपके सभी पेपर में कई बार पूछ चुके हैं, जैसे 2022 में, 20 में, 19, 18, 17, 16 में ये प्रश्न कई बार रिपीट हो चुके हैं। और कल आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में विज्ञान के पेपर में जितने भी प्रश्न कराएंगे इसी में से हंड्रेड परसेंटेज सभी सवाल पूछे जाएंगे। तो फ्रेंड्स, बस आपसे इतना निवेदन करते हैं कि आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देख के जाइएगा, सभी सवाल इसी में से फंसेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, ये आपके सामने पहला सवाल है कि ए व बी बिंदुओं के बीच तुल्य प्रतिरोध होगा। फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे ए और बी है, इसके बीच में तुल्य प्रतिरोध आपको ज्ञात करना है। यहाँ पे देखिए एक ओम और एक ओम समानांतर में है और ये सीरीज में है, तो देखिए इसका तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। देखिए एक बटा के एक करेंगे और इसका क्या हो जाएगा, एक बटा के एक प्लस एक बटा के एक करेंगे, यानी वन अपन आर. देखिए एक एक कितना हो जाएगा, दो बटा के एक हो जाएगा। आर का मान ज्ञात करना है तो कितना हो जाएगा, एक बटा के दो हो जाएगा, तो आर बराबर होगा जीरो दशमलव पाँच। अब ये देखिए इसको हल किए हैं तो ये किस में है आपका जीरो दशमलव पाँच, इसका तुल्य प्रतिरोध आया है। और ये किस में है, इसके सीरीज में हो जाएगा, तो जीरो दशमलव पाँच को और जीरो दशमलव पाँच जोड़ दीजिए, तो इसको जब जोड़ेंगे तो कितना होगा फ्रेंड्स, आपका आएगा एक ओम। ठीक है, तो इसका आंसर कितना होगा आपका, एक ओम होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए इसका सही जवाब आपका होगा बी। इस प्रश्न को आप इस प्रकार से लगाइएगा। ठीक है, अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। यहाँ पे देखिए दूसरा नंबर है कि एक दशमलव पाँच वोल्ट विद्युत वाहक बल के सेल का आंतरिक प्रतिरोध तीन ओम है, तो सेल से प्राप्त धारा का अधिकतम मान होगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ धारा का अधिकतम मान पूछा है तो आई बराबर क्या होता है, भी बटा के आर होता है। यहाँ भी का मान कितना दिया, एक दशमलव पाँच दिया, तो एक दशमलव पाँच रखिए। अपन आर का मान कितना दिया है तीन, तीन भाग दीजिए, तीन पच्चीस पंद्रह, यानी जीरो दशमलव पाँच एम्पियर आएगा। ठीक है, कितना होगा एम्पियर। फ्रेंड्स, यहाँ धारा का मात्रक हमेशा पूछता रहता है, धारा का मात्रक होता है एम्पियर, इसको भी साथ में आप याद रखिएगा। तो कितना होगा जीरो दशमलव पाँच। इस प्रश्न का सही जवाब होगा आपका बी होगा। ठीक है फ्रेंड्स, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। देखिए यहाँ पे कि दूरदृष्टि के कारण प्रतिबिंब बनता है। देखिए फ्रेंड्स, आपको दूरदृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष और मोटर और बाएं हाथ का नियम, फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम, ये सभी इस पे आप सभी को एक वीडियो अपलोड कर दी है। यदि आप भी तक आप नहीं जानते हैं तो उसको जाके आप ज़रूर उस वीडियो को देख लीजिएगा। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कह रहा है कि दूरदृष्टि के कारण प्रतिबिंब बनता है। तो फ्रेंड्स, जब दूरदृष्टि दोष होता है तो आपको क्या होता है कि दूर की दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है, लेकिन नज़दीक की वस्तु क्या होती है, स्पष्ट नहीं दिखाई देती है। तो फ्रेंड्स, इसमें होता क्या है आपका, देखिए आपका जो प्रतिबिंब बनता है फ्रेंड्स रेटिना के क्या बनता है, पीछे बनता है, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, रेटिना के पीछे। तो दूरदृष्टि दोष के कारण प्रतिबिंब कहाँ पे बनता है, रेटिना के पीछे बनता है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे कुछ सवाल बता देते हैं, इसी में से सवाल आपके पूछेगा। एक दूरदृष्टि दोष होता है, एक निकट दृष्टि दोष होता है। क्या होता है, निकट, ठीक है, दूरदृष्टि दोष। इन सभी जितने भी प्रश्न बता रहे हैं फ्रेंड्स आप याद जरूर रखिएगा। दूरदृष्टि दोष को यदि हमको दूर करना है तो ठीक है, इसमें हम कौन सा लेंस प्रयोग करेंगे, उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। किसका, उत्तल लेंस, ठीक है, उत्तल लेंस का। निकट दृष्टि दोष को दूर करना है तो इसमें अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। किसका, अवतल लेंस, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स इसके अलावा क्या या, याद रखना है आपको, इसके अलावा आप याद रखिएगा कि दूरदृष्टि दोष में दूर बिंदु कितना याद रखेंगे, यानी कि निकट बिंदु कितना होता है। निकट बिंदु यदि पूछेगा तो 25 सेंटीमीटर और दूर बिंदु पूछता है तो कितना बताएंगे, अनंत बताएंगे, ठीक है। तो इन दोनों प्रश्नों का आप साथ में याद जरूर रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि सामान्य दृष्टि के लिए स्पष्ट दृष्टि के अल्पतम दूरी कितनी होती है, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए अब पूछा है यहाँ पे अल्पतम दूरी, यानी कि मतलब है तो न्यूनतम दूरी पूछा है। तो फ्रेंड्स अभी आपको बताया कि न्यूनतम दूरी पूछेगा तो 25 सेंटीमीटर बताना है, और जब दूर बिंदु पूछेगा, कितना दूर बिंदु पूछेगा तो वहाँ पे आपका अनंत होता है। ये दो पॉइंट को जरूर याद रखिएगा। यहाँ पे निम्नतम बिंदु पूछा है तो कितना होगा, 25 सेंटीमीटर। तो इस प्रश्न का आपका जवाब सी होगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक तीन बटा के दो है, तो कांच के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक पूछा है। देखिए फ्रेंड्स वायु के सापेक्ष है ए एन जी का मान कितना है आपका, तीन बटा के दो है। आपको पूछ किस किसके कांच के सापेक्ष वायु का, यानी कांच के सापेक्ष वायु का, ठीक है। देखिए ए एन जी है तो इसका है, जी एन ए मतलब इसका अपोजिट है, विपरीत है, जी एन ए मतलब ग्लास के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक, तो इसका सिर्फ उल्टा कर देंगे, कितना हो जाएगा, दो बटा के तीन होगा। तो इसका सही जवाब देखिए कौन सा होगा, सी होगा, ठीक है फ्रेंड्स। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देखिए एक लेंस की क्षमता कितना है, प्लस वन डायोप्टर है, तो इसकी फोकस दूरी होगी, ठीक है फ्रेंड्स। ये प्रश्न आपको कई बार फ्रेंड्स करवाए हैं। देखिए यहाँ पे फिर से आपको बताते हैं कि एक लेंस की क्षमता कितना है, प्लस वन डायोप्टर, तो इसकी फोकस दूरी देखिए आपको क्या होता है, पी बराबर होता है वन अपान एफ, एफ क्या होता है मीटर में। लेकिन देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आंसर को जरूर ध्यान से देखिएगा, ध्यान से जब देखेंगे तो सेंटीमीटर सेंटीमीटर में दिया है, तो सेंटीमीटर जब रहता है तो यहाँ पे क्या लेते हैं, सौ बटा की एफ लेते हैं, सौ हो गया, और यहाँ पे एफ को यहाँ पे कर लीजिए और पी को यहाँ पे, तो सौ बटा के पी का मान कितना है, वन डायोप्टर है, तो एक का भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, सौ सेंटीमीटर। तो इसका सही जवाब होगा आपका सी। फ्रेंड्स यहाँ पे लेंस की क्षमता का मात्रक हमेशा बोर्ड के एग्जाम में पूछता है कि लेंस की क्षमता का मात्रक क्या होता है, तो डायोप्टर होता है, इसको जरूर आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। सातवां नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि कौन सा आरेख सही है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन इसको सीधे हम बताते हैं कि जैसे देखिए ये आपका क्या है, चुंबक है, ठीक है, यहाँ पे यस और यन है, ठीक है, चुंबकीय रेखाएँ यस से निकलती है और यन में प्रवेश करती है, ठीक है। तो इस तरह देखिए प्रवेश कराइए, ठीक, देखिए यस से निकल रहा है, यन में प्रवेश कर रहा है तो ऐसे जा रहा है, ठीक है, और इधर से देखेंगे तो ऐसे जा रहा है। और जब चुंबक के अंदर देखता है फिर ऐसे चुंबकीय रेखाएँ ये क्या करता है, एक दूसरे के समानांतर होती है और कैसे यन से यस की ओर होती है, यन से यस की ओर होती है। तो इसका आरेख देखिए कहाँ पे दिया है, तो फ्रेंड्स देखेंगे, देखिए सी वाला देखिए ये कहाँ से यस से यन में जा रही है और अंदर जब देखेंगे चुंबक के अंदर तो यन से यस की ओर है, तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका, सी होगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि कौन सा चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक है, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक नहीं है, बताना है, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक देखेंगे तो वेबर प्रति मीटर स्क्वायर होता है, ठीक है। इसके अलावा टेस्ला भी होता है और गॉस भी होता है, जो कि यहाँ पे पूछा कि कौन सा नहीं होता है तो न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर, न्यूटन प्रति एम्पियर स्क्वायर जो होता है ये नहीं होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा आपका, डी होता है, ठीक है फ्रेंड्स। इन सभी सवालों को आप जरूर देख के एग्जाम में जाइएगा फ्रेंड्स, ठीक है। नौवां नंबर का सवाल है कि एक अश्वशक्ति बराबर होता है, तो फ्रेंड्स जो एक अश्वशक्ति होता है तो आपको पता होगा कि अश्वशक्ति को वन एच पी दिखाते हैं, वन एच पी बराबर कितना होता है, सात सौ छियालीस वाट के होता है, ठीक है। तो एक अश्वशक्ति कितने के बराबर होता है, सात सौ छियालीस वाट के, तो इसका सही जवाब आपका होगा सी, ठीक है फ्रेंड्स। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है दसवां नंबर का कि 200 वोल्ट बटा के 100 वाट बल्ब को यदि 100 वोल्ट पर प्रयोग किया जाए तो बल्ब की शक्ति कितनी होगी। देखिए फ्रेंड्स ये सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में जरूर देगा, ठीक है, ये जान लीजिए आप। देखिए फ्रेंड्स जब इस प्रकार से सवाल पूछेगा तो पहले यहाँ पे देखिए क्या दिया है आपका, 200 वोल्ट 100 वाट का बल्ब है ना, तो पहले यहाँ से आप रेजिस्टेंस निकालिएगा। जब फ्रेंड्स रेजिस्टेंस निकालेंगे तो आर इक्वल टू क्या होता है पता होगा, वी स्क्वायर अपान पी होता है, ठीक है। जैसे फार्मूला मेन ये है P equal to V square upon R, यहाँ से आर पता करना है तो आर को हम इधर कर दिए तो आर बराबर देखिए भी कितना है 200 वोल्ट है, यानी 200 को स्क्वायर करेंगे तो 200 गुणे 200 होगा दो बार। और पी देखिए पी कितना दिया 100 वाट, तो यहाँ पे 100 ले लीजिए। देखिए एक जीरो से एक जीरो कटेगा, एक जीरो से एक जीरो कटेगा, जब इसमें गुणा होगा दो दूना के चार, चार सौ होगा ना, ओम में होगा चार सौ। अब यहाँ कह रहा है कि यदि इसे 100 वोल्ट पर प्रयोग किया जाए तो बल्ब की शक्ति होगी, तो बल्ब की शक्ति पी बराबर क्या होता है, वी स्क्वायर अपन आर होता है। यहाँ भी का मान कितना लेना है, 100 लेना है, यानी 100 के स्क्वायर का मतलब 100 गुणे 100 कर लेंगे। आर का मान कितना आया है 400, तो यहाँ पे आप लीजिए 400। देखिए एक जीरो से कटेगा दो को जीरो, चार का भाग देंगे तो 25 बार में कटेगा, तो पी बराबर कितना होगा आपका फ्रेंड्स, तो पी बराबर होगा 25 वाट, ठीक है।
तो आपका आंसर कितना आया? पी बराबर पच्चीस वाट। तो इस प्रश्न का आपका देखिए पच्चीस वाट कहाँ पे दिया है, तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका? सी होगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि बिजली के बल्ब में तंतु होता है। तो फ्रेंड्स जो बल्ब होता है उसमें कौन सा होता है? तो ये प्रश्न कई बार करवाएं आपको तो याद हो गया होगा। तो बल्ब में कौन सा तंतु होता है? तो टंगस्टन होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए होगा। फ्रेंड्स इसके अलावा आप एक और प्रश्न याद रखिएगा, जो हीटर होता है, हीटर में कौन सा तंतु होता है फ्रेंड्स? तो वो आपका होता है नाइक्रोम। ठीक है, हीटर में कौन सा होता है? नाइक्रोम होता है। और बल्ब में कौन सा होता है? तो टंगस्टन होता है। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि समतल दर्पण की फोकस दूरी होती है। देखिए फ्रेंड्स, जब समतल दर्पण की फोकस दूरी पूछता है तो समतल दर्पण की फोकस दूरी अनंत होता है। ठीक है, लेकिन ये प्रश्न में यदि पूछता कि समतल दर्पण की आवर्धन कितना होता, आवर्धन पूछता तो आवर्धन देखिए एक होता है। कितना आवर्धन होता है? एक। लेकिन दूरी जब पूछता है कि फोकस दूरी कितना होता है तो अनंत, और आवर्धन कितना होता है एक। इन दोनों प्रश्नों को साथ में आप याद रखिएगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि वक्रता त्रिज्या का मात्रक होता है। देखिए फ्रेंड्स, वक्रता त्रिज्या का मात्रक क्या होता है? तो आपका मीटर भी होता है, सेंटीमीटर भी होता है, मिलीमीटर भी होता है। तो इसका सही जवाब होगा डी, ये सभी। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे एक चीज़ बताते हैं कि आप याद रखिएगा कि एफ इक्वल टू होता है आर बाई टू। इसको जरूर याद रखिएगा कि जो फोकस दूरी होता है वह वक्रता त्रिज्या का आधा होता है। ये फार्मूला याद रखिएगा, आपके ऑब्जेक्टिव में सीधे देखने को मिल सकता है। एफ बराबर आर बाई टू। अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। चौदहवां नंबर का सवाल है कि अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन किया जाता है, तो किसके द्वारा परिवर्तन होता है फ्रेंड्स? देखिए पुतली द्वारा, दृष्टिपटल द्वारा, या पक्ष्माभी द्वारा, या परितारिका द्वारा। तो इसका सही जवाब क्या होगा? पक्ष्माभी द्वारा। तो अभिनेत्र लेंस की जो फोकस दूरी में परिवर्तन किया जाता है किसके द्वारा? पक्ष्माभी द्वारा किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। देखिए यहाँ पे इस सवाल को तो आप देख के जाइएगा फ्रेंड्स। ठीक है, पांच प्रतिरोधों जिनमें प्रत्येक का प्रतिरोध एक बटे के पाँच ओम है, इनका उपयोग करके कितना अधिकतम प्रतिरोध बनाया जा सकता है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे शब्द में क्या पूछा है, क्या पूछा है यहाँ पे पूछा है ये है कि कितना अधिकतम प्रतिरोध है। देखिए फ्रेंड्स, जब प्रश्न में अधिकतम कहेगा तो इसका मतलब जो पांच प्रतिरोध है उसको किसमें जोड़ना है, आपको श्रेणी में जोड़ना है। तो श्रेणी का प्रतिरोध कम क्या होता है? R one plus R two plus R three dot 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 इस तरह होता है। यहाँ पे पांच प्रतिरोध है जिनमें से प्रत्येक का प्रतिरोध कितना, एक बटा के पाँच, तो आर बराबर कितना हो जाएगा, एक बटा के पाँच प्लस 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 एक बटा के पाँच। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए हर बराबर तो सबको जोड़ लीजिए, एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच बटा कितना हो जाएगा पाँच, और जब पाँच में पाँच का भाग देंगे तो कितना होगा, एक ओम आएगा। और फ्रेंड्स प्रतिरोध का मात्रक आप याद रखिएगा क्या होता है, प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है और इसका सिंबल इस तरह होता है। ठीक है, तो कितना आंसर होगा, एक होगा। तो फ्रेंड्स देखिए इस सवाल का जवाब तो आपका डी होगा, लेकिन फ्रेंड्स यहीं पे आपका पूछ देता है न्यूनतम प्रतिरोध, न्यूनतम, ठीक है, न्यूनतम प्रतिरोध पूछता है तो क्या करते हैं फ्रेंड्स, न्यूनतम जब प्रतिरोध करता है तो इसका मतलब होता है, न्यूनतम मतलब होता है कम, और जब ये कम कहेगा तो इसे आप समानांतर में जोड़ेंगे। तो इस दो शब्दों का ध्यान दीजिएगा, सवाल में पूछ क्या रहा है, ये सवाल पूछेगा जरूर आपके एग्जाम में। ठीक है, कह रहा है कि देखिए अधिकतम कहेगा तो आपको श्रेणी में जोड़ना है, किसमें, श्रेणी में, जो अभी सवाल आपको बताए हैं श्रेणी में जोड़ना है। लेकिन यही प्रश्न देगा और पूछ देगा कि न्यूनतम प्रतिरोध कितना होगा, तो न्यूनतम के लिए इसे सबको किसमें जोड़ना पड़ेगा, समानांतर में जोड़ना पड़ेगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ से आपका रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण सवाल स्टार्ट होते हैं, यहाँ से देखेंगे आप रसायन विज्ञान के सवाल। ठीक है, अब यहाँ पे सोलहवां नंबर का सवाल है कि मैग्नीशियम धातु का वायु में जलना एक उदाहरण है। ठीक है, जैसे ऑप्शन है भौतिक परिवर्तन है, रासायनिक परिवर्तन है, उत्क्रमणीय अभिक्रिया है, या इनमें से कोई नहीं। देखिए फ्रेंड्स जब कोई सामान जलता है तो एक क्या होता है कि वो किसके अंतर्गत आता है, 99% देखा जाता है कि वो रासायनिक परिवर्तन के अंतर्गत आता है। जैसे कागज़ का जलना, ठीक है, ये किसमें आ जाए, दूध का दही में बनना, ये सब किसमें आएगा, रासायनिक परिवर्तन में। तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका, बी होगा। ठीक है, तो जब आप इस प्रकार से सवाल मिले उसमें जलना शब्द लिखा होगा, या दहन हो रहा है, जल, ज, जल रहा है, तो उसका परिवर्तन हमेशा ट्रिक से याद रखिएगा कि वो हमेशा रासायनिक परिवर्तन के अंतर्गत आता है। ठीक है, ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है सत्रह नंबर का। यहाँ पे देखिए आप कि F E two O three plus two A L, तो देखिए A L two O three plus two F E O मिल रहा है। ऊपर दी गई अभिक्रिया किस प्रकार की है, संयोजन है, द्विविस्थापन है, या वियोजन है, या विस्थापन अभिक्रिया है। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि ए एल जो होता है आपका ओ थ्री के साथ हो रहा है और इसमें से क्या कर रहा है कि आयरन एफ ई को क्या कर रहा है, विस्थापित कर रहा है। इसका मतलब ये कौन सा अभिक्रिया होगा, विस्थापन होगा। और फ्रेंड्स यहाँ पे आप इसको जरूर याद रखिएगा, जो A L two O three होता है इसे हम उभयधर्मी भी कहते हैं। और यही प्रश्न आपके डायरेक्ट बहुविकल्पी में पूछता है कि उभयधर्मी पदार्थ कौन सा है, तो इसमें पूछेगा कि A L two O three होता है। ठीक है, इसको याद रखिएगा साथ में। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देख लीजिए अठारहवां नंबर का।
कि धोने के सोडे का रासायनिक सूत्र है, ठीक है, धोने का सोडे का रासायनिक सूत्र क्या होता है? देखिए ऑप्शन है N A S C O three जिसे सोडियम बाइकार्बोनेट कहते हैं, N A two C O three dot ten H two होता है, N A N A O H या C A O S C L two. देखिए फ्रेंड्स ये N A S C O three जो होता है खाने वाला सोडा होता है, ठीक है, खाने वाला सोडा पूछता है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। इसके साथ C A O C L two ये ब्लीचिंग पाउडर का फार्मूला है, साथ में याद रखिएगा ब्लीचिंग पाउडर का पूछ देता है। यहाँ पे ये सोडियम हाइड्रोक्साइड है। और देखिए यहाँ पे पूछा है कि धोने का सोडा जो होता है N A two dot ten H two है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? बी होगा। फ्रेंड्स इन दोनों प्रश्नों का आप जरूर याद करके जाइएगा, जो बताएं ये ब्लीचिंग पाउडर है, ये खाने वाला सोडा है, इसका फार्मूला आप याद करके जरूर जाइएगा एग्जाम में। आपके सामने 19 नंबर का सवाल है कि क्षारीय विलयन में फिनाफ्थलीन सूचक का रंग होता है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड जब क्षारीय विलयन में फिना फिनाफ्थलीन का रंग कैसा होता है? ऑप्शन है लाल हो जाएगा, नीला होगा, पीला होगा या रंगहीन होगा। तो क्षारीय विलयन में जो फिनाफ्थलीन होता है इस सूचक का रंग लाल होता है, तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका? लाल होगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। देखिए फ्रेंड्स ये क्षारीय विलयन फिनाफ्थलीन, ये जरूर प्रश्न याद करके जाइएगा, ठीक है। आपके सामने बीसवां नंबर का है कि निम्न में से कौन सी धातु जल के साथ सामान्य ताप पर क्रिया करती है? जैसे यहाँ पे सी यू है, एन ए है, ए एल है या एम जी है। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही जवाब होगा बी। तो निम्न में से कौन सी धातु जल के सामान्य ताप पर क्रिया करती है? तो वो होता है सोडियम, एन ए। फ्रेंड्स इसीलिए जो सोडियम होता है इसे हम चाकू से काट सकते हैं, ये भी प्रश्न याद रखिएगा। इसके अलावा ये भी प्रश्न पूछता है कि केरोसिन तेल, जो मिट्टी का तेल होता है यानी केरोसिन तेल होता है, उसमें किस धातु को रखा जाता है? तो सोडियम को ही रखा जाता है, क्योंकि यह ज़्यादा अभिक्रियाशील होता है, इसको आप याद रखिएगा, ठीक है। जो प्रश्न बता रहे हैं फ्रेंड्स इसको ध्यान से सुनिए, इसको याद रखने का प्रयास जरूर कीजिए, इन्हीं में से सब सवाल पूछेंगे। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर का सवाल को देखते हैं। आपका 21 नंबर का सवाल है, अमलगम होते हैं, क्या होते हैं? उपधातु होता है या मिश्र धातु या यौगिक या विषमांगी मिश्रण, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए अमलगम जो होता है फ्रेंड्स ये एक आपका मिश्र धातु होता है, तो इसका सही जवाब बी होगा। आपके सामने अगला, अगला नंबर का सवाल है, एल्काइन का सूत्र होता है। देखिए फ्रेंड्स आपको बता दें कि एक एल्केन होता है, एल्केन, इन प्रश्नों को जरूर पढ़ लीजिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। एल्केन, एल्कीन, एल्काइन, ठीक है, क्या होता है? एल्काइन, एल्केन, एल्कीन और एल्काइन, इसको जरूर फ्रेंड्स याद रखिएगा। देखिए एल्केन का जो सूत्र होता है C N H two N plus two होता है, ठीक है। और एल्काइन का जो सूत्र होता है C N H two N होता है, ठीक है। और देखिए एल्कीन का जो सूत्र होता है C N H two N minus two होता है। तो फ्रेंड्स इसको जरूर आप याद करके जाइएगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, यहाँ पे ये होता है एल्कीन का होता है C N H two N होता है, एल्काइन का C N H two N minus two होता है, ठीक है। ये फार्मूला जरूर याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स एल्काइन का पूछा है तो यहाँ पे कार्बन की मात्रा तीन है, तो तीन रखिए, यहाँ एच कार्बन की मात्रा दो के दो का गुणा तीन में करेंगे छः, और छः में से दो घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, चार होगा, तो इसका C H three H four होगा, तो इसका सही जवाब होगा आपका ए होगा, ठीक है फ्रेंड्स। जितने प्रश्न बता रहे हैं फ्रेंड्स आप जरूर याद करके जाइएगा। फ्रेंड्स थोड़ी आज आवाज़ में थोड़ा सा वो थोड़ा सा तबीयत आज सही नहीं है, फिर भी आप लोगों के लिए वीडियो बना रहे हैं तो आप वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए तेईसवां नंबर का सवाल है कि निम्न में से किस यौगिक में ओ एच एक क्रियात्मक समूह है, जैसे ऑप्शन है ब्यूटेनोन, ब्यूटेनाल, ब्यूटेनोइक अम्ल या ब्यूटेनल। देखिए फ्रेंड्स जब ओ एच होता है ना, ओ एच, तो उसमें लास्ट में नाल आता है, यानी कि आल आता है ना, क्या आता है, आल, क्या आएगा उसमें जुड़ा रहेगा, लास्ट में आल जुड़ा होगा। देखिए जब इसमें ऑप्शन पढ़ेंगे तो इसी में आल जुड़ा है ना, ब्यूटेन धन आल, ब्यूटेनाल, तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका बी, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा आपका बी वाला होगा। आपके सामने चौबीस नंबर का सवाल है कि आधुनिक आवर्त सारणी में आप इलेक्ट्रॉनिक्स विन्यास दो कामा आठ वाले तत्व को रखा जाता है। देखिए फ्रेंड्स जिसका अष्टक पूरा होता है वो किस समूह में रखा जाता है, तो अठारहवें समूह में रखा जाता है। यहाँ पे जैसे दो का मतलब हीलियम होता है, ठीक है, इसी तरह नियान होता है। इस तरह आप याद रखिएगा, मतलब ये जो दो और आठ होता है जिसका अष्टक पूरा होता है वो किस समूह में आते हैं, तो आपके होते हैं, अ, समूह अठारह में। तो इसका सही जवाब आपका क्या होगा, सी होगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यहाँ पे अगला नंबर का सवाल है, देख लीजिए यहाँ पे, कौन सा तत्व सरलता से इलेक्ट्रॉन नहीं त्यागता है। ऑप्शन है N A, M G, A L, F F. देखिए फ्रेंड्स जो धातु होते हैं ना, क्षारीय धातु, जो धातु हैं वो आसानी से क्या करते हैं कि अपना इलेक्ट्रॉन त्याग कर देते हैं, ठीक है। जो अधातु होते हैं या लास्ट में सत्रहवें नंबर के ग्रुप के या अठारहवें नंबर के जो होते हैं ग्रुप के यानी समूह के, वो आसानी से इलेक्ट्रॉन त्याग नहीं करते हैं। तो देखिए फ्लोरीन जो होते हैं सत्रहवें वर्ग का है, इसलिए ये आसानी से इलेक्ट्रॉन त्याग नहीं कर सकता है। तो इसका सही जवाब होगा बी। जबकि देखिए सोडियम हुआ, मैग्नीशियम हुआ, एल्युमिनियम, ये सब धातु हैं, ये आसानी से क्या कर सकते हैं, अपना इलेक्ट्रॉन त्याग कर सकते हैं, ठीक है।
अब अगला नंबर का सवाल को देखते हैं। यहाँ पे देखिए अगला नंबर का जो 26 नंबर का सवाल है फ्रेंड्स, आपको टोटल 40 बहुविकल्पी प्रश्न कराएंगे और इसी में से सवाल फंसेंगे। आप जरूर वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है। देखिए ब्यूटेनोन में क्रियात्मक समूह है। देखिए यहाँ पे क्या है, ब्यूटेनोन ऑप्शन है सी एच ओ है, सी डबल बॉन्ड ओ है या ओ एच है या सी डबल ओ एच है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ओन पूछा है तो यहाँ पे ओन का मतलब होगा कि सी डबल बॉन्ड ओ होता है, ओन का मतलब इसमें ये आता है। यदि ये यही ब्यूटेनॉल रहता तो ओ एच होता है, तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका, बी होगा, ठीक है। छब्बीस नंबर का आपका सही जवाब क्या हुआ फ्रेंड्स, बी होगा, ठीक है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है सत्ताईसवां नंबर का, देखिए कि साबुन किस प्रकार का यौगिक है, अम्ल है, भस्म है, लवण है या एस्टर है। तो फ्रेंड्स जो साबुन होता है ना, ये एक प्रकार के क्या होता है, लवण होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका, सी। तो साबुन किस प्रकार के यौगिक है, तो एक लवण है। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपका 28 नंबर का सवाल है कि उभयधर्मी ऑक्साइड है। तो ये प्रश्न आपको तो कई बार बता चुके हैं, डायरेक्ट याद रखिएगा जो उभयधर्मी ऑक्साइड होता है A L two O three होता है, तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका, सी होगा। इसको डायरेक्ट फ्रेंड्स याद रखिए, उभयधर्मी ऑक्साइड किसे कहते हैं, तो A L two O three जो होता है इसको उभयधर्मी ऑक्साइड कहते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है उनतीस नंबर का कि शुद्ध जल का पीएच मान होता है। आपको पीएच मान बताना है फ्रेंड, तो जो शुद्ध जल होता है उसका पीएच मान सात होता है। देखिए फ्रेंड जब सात से कम होता है ना, सात से कम तो वह अम्ल होता है और सात से जब अधिक होता है तो वह क्षार होता है। यदि पीएच मान किसी भी, किसी का पीएच मान यदि जीरो होता है तो इसका मतलब वो क्या है, उदासीन है। क्या है वो चीज़, उदासीन है। यदि जीरो होगा पीएच मान तो वो उदासीन होता है, सात से कम है तो अम्ल है, सात से अधिक है तो क्षार है। इसको याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है तीस नंबर का, देखिए यहाँ पे कि जल को जीवाणु रहित बनाने के लिए, ठीक है, जल को जीवाणु रहित बनाने के लिए उपयोगी पदार्थ है। ऑप्शन है धावन सोडा, बेकिंग सोडा, फिटकरी या विरंजक चूर्ण। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब क्या होगा, डी, विरंजक चूर्ण जो होता है वो जीवाणु रहित बनाने के लिए जल में प्रयोग किया जाता है। तो इसका सही जवाब क्या हुआ होगा, विरंजक चूर्ण, जिसका फार्मूला होता है याद रखिएगा C A O C L two होता है। क्या होता है, जिसे ब्लीचिंग पाउडर भी कहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। इकतीस नंबर का आपके सामने सवाल है कि अमोनिया का यूरिया में परिवर्तन कौन करता है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपके तीस क्वेश्चन तक पंद्रह नंबर के आपके भौतिक विज्ञान थे और पंद्रह क्वेश्चन आपके जीव रसायन विज्ञान। अब यहाँ से स्टार्ट होता है आपका जीव विज्ञान के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। इन क्वेश्चनों को भी ध्यान से देखिए। अमोनिया का यूरिया में परिवर्तन कौन करता है, तो अमोनिया का जो यूरिया में परिवर्तन करता है यकृत करता है, तो इसका सही जवाब होगा बी, ठीक है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है बत्तीस नंबर का कि कोशि कोशीय प्रक्रमों में ऊर्जा का मुद्रा है, यानी ऊर्जा का मुद्रा क्या है? देखिए माइटोकॉन्ड्रिया, ग्लूकोज या पायरुवेट या एटीपी। यदि ऊर्जा मुद्रा पूछे तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका? एटीपी होता है, तो इसको ध्यान दीजिए। ऊर्जा ग्रह पूछता है, ठीक है, कोशिका का ऊर्जा ग्रह यदि पूछता है तो क्या होता है? माइटोकॉन्ड्रिया, इसको ध्यान दीजिए ना, ऊर्जा ग्रह इसको कहते हैं, ठीक है। पावर हाउस किसे कहते हैं हम? माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं। इस सवाल को भी ध्यान दीजिएगा, ये भी सवाल बहुत पूछता है, ठीक है। तो ऊर्जा मुद्रा किसे कहते हैं, या कोशिकीय प्रकरणों में ऊर्जा मुद्रा मुद्रा क्या है आपका? एटीपी, और माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है उसे हम ऊर्जा ग्रह भी कहते हैं, ठीक है, घर, ऊर्जा घर, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। तैंतीसवां नंबर का सवाल है कि मादा लिंग हार्मोन को कहते हैं। ये जो मादा लिंग हार्मोन होता है उसे क्या कहते हैं? इंसुलिन, एंड्रोजेन, एस्ट्रोजेन या कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इसको डायरेक्ट याद रखिएगा, जो मादा लिंग हार्मोन होता है उसे एस्ट्रोजेन कहा जाता है, ठीक है। आपके सामने अगला नंबर का देखिए, आपको मादा लिंग हार्मोन जो हुआ और उसके साथ में नर लिंग हार्मोन जो होता है, इन दोनों के प्रश्नों को जरूर याद रखिएगा, ठीक है। आपके सामने कायिक जनन है। अब कायिक जनन क्या है फ्रेंड्स? अलैंगिक है, लैंगिक है, या दोनों हो सकता है। तो फ्रेंड्स जो कायिक जनन होता है ये अलैंगिक जनन के अंतर्गत आता है, ठीक है। कायिक जनन ये इसको याद रखिए किसके अंतर्गत आता है आपका? अलैंगिक जनन के अंतर्गत आता है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो पैंतीस नंबर का सवाल है कि केंद्रक बना होता है, प्रोटीन से बना होता है, डीएनए से बना होगा या आरएनए से। तो फ्रेंड जो केंद्रक बना होता है आपका न्यूक्लियो प्रोटीन से बना होता है, तो इसका सही जवाब होगा आपका डी, ठीक है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देखिए छत्तीस नंबर का है कि पुरुष में लिंग गुणसूत्र होता है। देखिए फ्रेंड जो पुरुष होता है उसमें लिंग गुणसूत्र जो होता है यक्स वाई होता है, तो इसका सही जवाब क्या होता है? यक्स वाई होता है। और फिर जो मादा में, इसको साथ में याद रखिएगा, जो मादा स्त्री होता है उसमें लिंग गुणसूत्र क्या कौन सा होता है? तो यक्स यक्स होता है। तो इसका सही जवाब आपका होगा बी, ठीक है। अब आपके सामने ये सैंतीस नंबर का सवाल है, आनुवंशिकता के जनक माने जाते हैं, यानी आनुवंशिकता के जनक कौन है? Charles Darwin, Hugo de Vries, Gregor Johann Mendel या हरगोविंद खुराना। तो फ्रेंड जो आनुवंशिकता के जनक है ये आपके माने जाते हैं ग्रेगर जॉन मेंडल, यानी ग्रेगर जॉन मेंडल। तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका? सी होगा, ठीक है फ्रेंड्स। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, इस प्रश्न को जरूर याद करके जाइएगा फ्रेंड्स, ठीक है, इस प्रश्न को जरूर याद करके जाइएगा कि जातियों की उत्पत्ति पुस्तक के लेखक है कौन है? अरस्तु है, लैमार्क है, डार्विन है या ह्यूगो डिब्रिज है। तो जातियों की उत्पत्ति पुस्तक के लेखक कौन है फ्रेंड्स? तो डार्विन है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा आपका सी। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है उनतालीस नंबर का कि जैव विकास का सिद्धांत प्रतिपादित करने वाले वैज्ञानिक का नाम है। ऑप्शन है Charles Darwin, Gregor Mendel, Jagdish Chandra Bose, Hargobind Khorana. तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा चार्ल्स डार्विन। जैव विकास सिद्धांत का प्रतिपादन करने वाले वैज्ञानिक का नाम है चार्ल्स डार्विन, ठीक है।
आपके सामने अगला नंबर का सवाल है 40 नंबर का, जो लास्ट सवाल है, ठीक है। निम्न में से कौन सा, कौन मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? जैसे ऑप्शन है अंडाशय, गर्भाशय, शुक्रवाहिका, डिंबवाहिनी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ध्यान दीजिए क्या दिया है यहाँ पे, मा, मादा जनन तंत्र दिया है। तो मादा जो जनन तंत्र होता है उसमें अंडाशय भी होता है, गर्भाशय भी होता है, डिंबवाहिनी भी होता है, लेकिन उसमें शुक्रवाहिका नहीं होता है। शुक्रवाहिका कहाँ पे होता है? तो ये ये नर में पाया जाता है, ठीक है। कहाँ पे पाया जाता है? नर में। शुक्रवाहिका नर में पाया जाता है, जबकि मादा में अंडाशय, गर्भाशय, डिंबवाहिनी होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे आपके 40 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको पता है, चालीसों क्वेश्चन को जरूर याद करके जाइए, एक दो बार वीडियो को देख लीजिएगा। फ्रेंड्स थोड़ी सी आज तबीयत ठीक नहीं, इसी वजह से हम वीडियो आपको स्पष्ट रूप से बना के दे नहीं पा रहे हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।